तो यार हम लोग की तो लेक्षिर तो हो गया ठीक है अब बात आती तीसे लेक्षिर की तो तीसा लेक्षिर जैसे तुम लोग रिक्वेस्ट की तीसा है अब चीज और कि इसके बाद जो मेरे पास 5-6 घंटे के अंदर कमेंट आएंगे कि मुझे ये लेक्षिर चाहिए जो सबस्यादा लेक्षिर टिमांडिंग होगा ठीक है तो यानि जैसे डिफ्रेंट जो टॉपिक सबस्यादा डिमांडिंग होगा तो पहले उसके बना देंग तो अब आप लोग कोई कमेंट्स पर डिपेंड है आप लोग कौन सा कमेंट करते हो याँ थोड़ी सी बात मज़े किये है कि मैंने जो गाना लगाया तकल तो लड़कों ने कमेंट किये वाटसप पर कि सर क्या वात है आज कल बहुत सारे गान लगा रहा हूं तो यार हसी भ हस के रहे खेल के रहे खूद के रहे ऐसे ही टीचर जाजिए ना कि सीरसली मास्टर साब टाइप का एक दम नहीं यार मुझे नहीं अच्छे लगता है ठीक है तो गाना इसलिए लगाते है बैसे भी शकल देख देख क्यों गाना देख लोगे थोड़ा से माइंड क्योंता ह कि अच्छा हो जाता है फीर वीडियो आता है मझा तो सुं चलते हैं बीडियो की तरफ तो यार जिसको पसंद आए है वही लाइक करना खेक है बहुत से लाई हो जाते ज़िबरत नहीं और सबसक्काइब करने की नीद हो तो करना अधर्वाइज जैसी आपकी इच्छा चलत यह बाई आप वीडियाफ से डाउनलोड कर लो ठीक है फिडियाफ से डाउनलोड कर सकते हो देख सकते हो नहीं दिखी रहा है हम भी दिख रहा है तो चलें भाई इस्टार्ट करते हैं तो जैसा कि सामने आपके हैं बुक नोट बूक तो 41 नबर है 16c1 15c1 14c1 14c2 is equal to क्या होका अब यार इसमें देखो हम लोग क्या लगाएंगे सोचो हमाई पता है ncr plus ncn-r is equal to n plus 1cr होता है क्या होता है n plus 1cr होता है तो यार ncr ncn-r दिख रहा है तो यह total value मिला के बना देगी 15c2 बन जाएगा अब इन दोनों को मिला के बन जाएगा 16c2 ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे यहां पास 16c1 16c2 इन दोनों को मिला के बन जाएगा 17c2 तो अंसर क्या आएगा 17c2 लेकिन गजब की बात यह होती कि कभी-कभी option पे होता नहीं तो हम लोग क्या करतें या 17c2 होगा otherwise आज हम जितने भी question कराएंगे तो सबके दोनों दो-दो व्यू लेके चलेंगे एक हो सकता एक नहीं हो सकता एक confusing point ठीक है तो देखते थोड़ा lecture लंबा होने तो कोई दिक्कत नहीं confusion नहीं होना चाहिए तो 17c2 है तो या तो यह हो सकता option में या otherwise इसका एक और होता है 17c15 क्योंकि ncr is equal to ncn-r तो n-r करो 17c15 इन कि सर हमको इंट्रवल लगाना नहीं सब्सक्राइब अभी तो या समझ दो इंट्रवल में तुम लोग एक बाट से बता देता हो इंट्रवल कैसे लगाते हैं ठीक है सिद एक मिट लूँगा ज्यादा ने लूँगा कि अगर हमाया पास greater or less equal to zero आता है ठीक है तो यहां मिनस इंफिनिटी आएगा तो मां क्या लगाएंगे ओपन तेर अगल हम आपास greater equal to less equal to ед अर। और अगर मेंपास ger true less equal to आता है तो क्या आएगा close close के केस में आता है अब देखो कभी-कभी हमाँ पास open को हम लोग इस साइंस करते हैं या फिर इस साइंस करते हैं लेकिन जो close होता है close हमेशा इस साइंस से रहता है अब कोसिस यह रहेगी अब ना confused होना कि interval कब कौन सा लगाएंगे तो चलते हम लोग वापस लेक्चर पर अब आपस 42 number question है देखते हैं क्या है 42 है nc r is equal to nc k then find the value तो option given है कि कौन से true होंगे अब देखते हाँ आपस four option है first है r is equal to k second है n is equal to r plus k third है n is equal to k और fourth है r is equal to k and n is equal to r plus k अब देखो समझना हम लोग गलती क्या करते हैं यार हम लोग इस equal to n होता है इन दोनों is equal to k and कर देंगे और question लगा करेंगे ये वाला जबकि हमाँ पास यह question गलत हो जाएगा समझना क्यों क्योंकि हमाँ पास पता है कि यहां पर r is equal to k भी तो हो सकता है तो यहां हपना r is equal to k B होगा और n करेंगे और यत दोनों option में होने तो हमाँ पस दोनों कोश्चन के ओप्शन का होने चाहिए सही होंगे तो आपास अंसर आएगा फॉर्थ नंबर क्लियर हुआ चले नेक्स्ट कोश्चन तरफ और नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं 43 नंबर क्या है 43 नंबर है वाई हमाय पास nc3 is equal to 8 n-1c2 ठीक है दन कैरा find the value of n तो nc3 n को कितने तामस ब्रक करना 3 तामस n n-1 n-2 और यह होगा 3-2 यह होगा 6 यह होगा 8 n-1 n-2 upon 2 अच्छे n-1 n-2 cancel होगा ठीक है तो से cancel करो 4 times n is equal to कितना आ जाएगा 24 n is equal to कितना आ गया 24 क्लियर हुआ हमाय में क्या किया nc3 is equal to 8 n-1c2 किया इसको solve किया तो 8 इसके factor को n को कितने तामस ब्रक करोगा 3 times n n-1 n-2 upon 6 यह होगा 8 n-1 n-2 cancel out n is equal to कितना आ गया 24 क्लियर चलते नेक्ट कुश्ण गरफ तो चलते 44 नमबर कुश्ण जो कि हमने तुम लोग लिए छोड़ रखा है 44 तुम लोग सेल्फ करोगे ठीक है 45 नमबर है समझना 45 नमबर क्या है माय पास 45 नमबर कह रहा है in how many ways 5 boys and 6 girls can be seated in circular table किसी ब्रत्ताकार मेज पर पांच लड़के तथा 6 लड़कियां किस तरह से बैठ सकती है किस तरह से बैठ सकती है ठीक है आंगे से हम लिख देंगे पहले स्किप कर देंगे इसको ठीक तो हमसे किसी सर्कूलर टेवल पर है हमाँ पास how many ways in circular टेवल 5 boys and 6 girls can be seated ठीक है तो हमें 5 लड़के और 6 लड़कियां ब्रत्ताकार में इस पर बैठालना ही question बहुत ज्यादा कुछ आता है पता नहीं क्यों इस question में हैसा है क्या जब भी circular table की बात आए तो सीधे सीधे होता है n-1 factorial तो n total कितने होगा वापस नमबर 6511 11-1 और factorial अंसर आजागा 10 factorial clear हुआ अंसर कितना आ गया 10 factorial चलतें next question की तरह और देखें next question वापस क्या है 46 नमबर 46 है ncr ncr plus 1 is equal to n plus 1 cx then x is equal to find करना है ठीक है तो यार यह एक पास्कल theorem होती है फॉर्मूला होता है ncr plus ncr plus 1 is equal to n plus 1cr plus 1 ठीक है nc n plus 1cr plus 1 तो यहां से सीधे सीधे हमाँ पास x की value कितनी आ जाएगी r plus 1 clear चलतें next question और देखें next हमाँ पास क्या है भाई यह पास्कल की theorem होती है ठीक है ncr plus ncr plus 1 is equal to n plus 1cr plus 1 is equal to क्या होता है तो यह value किसकी है x की तो अंसर आजागा x अगला question देखते है भाई तो भाई सामाँ पास 47 number question सामने है कहरा एक circle है और उस पर n points है तो हम कितने triangle बना सकते हैं उन points को मिला के तो यह circle पे हमाँ पास यह नहीं तो होगा नहीं बहुत सारे points होंगे n number of points होंगे लेकिन आपास जो triangle है वह बनाने के लिए हमको three sides की need पढ़ती है यानि three points की need पढ़ती है तो सीधे-सीधे अंसर आजाता है इसका इसका अंसर आएगा nc3 clear हो गया इसका अंसर क्या आएगा nc3 देखते हैं next question हमाँ पास क्या है भाई तो देखो भाई हमाँ पास 48 number क्या एक अस्ट भूज है यानि एक octane है और उसमें हमें number of diagonals निकालने ठीक है विकर्णों की संख्या निकालने तो हमें एक formula इसके लिए पता होना चाहिए कि अगर हमाँ पास कोई भी polygon है कोई भी हमाँ पास भाउबूज है ठीक है तो उसके diagonal के number क्या होते हैं अंसर होता है ठीक है एन n-3 upon 2 formula क्या होता है n-3 upon 2 अब समझना यह दो डाइगनल नंबर आफ डाइगनल ठीक है बिकर्णों की संख्या अब हमसे अगर अस्ट बूज है यानि कितनी साइट होंगी 8 होंगी तो इसका अंसर आएगा 8 8-3 upon 2 2 cancel होके आगया 4 तो 4 into 5 कितना आगया answer 20 इसका answer कितना आएगा 20 क्लियर हुआ हमाँ पास formula में पता होना चाहिए कि अगर हमाँ पास कोई पॉलिगन हो तो उस पॉलिगन में numbers of diagonal कितने होते है n-3 upon 2 तो यार n-3 upon 2 is equal to value कितनी है माँ पास 8 sides है n की value 8 है 8 8-3 upon 2 तो answer कितना आगया 20 आगया इतना क्लियर हुआ next question में पास देखने क्या है next question है किसी भावुज में 104 भी करना है if 104 डागनल्स आर इन पॉलिगन then find the value of sides तो हमें यह बताना उसमें sides कितनी होंगी उसमें भुजाएं कितनी होंगी तो भाई साब देखो हम भी हमें पता कि n-3 upon 2 is equal to कितना है 104 है अब हम लोग क्या करेंगे यहां से यह आ जाएगा n-3 is equal to 104 यह आ गया वापस 2 और 08 इतना क्लियर हुआ अब इसको हम लोग solve करोगे तो n-3 n-208 is equal to 0 इसके कर लो फैक्टर ठीक है फैक्टर करने के बाद आब हम लोग इसको देख लेते हैं अब इसका जो अंसर कैसे पैचाने कि इसका अंसर में लोग option से जल्दी कर लेंगे फैक्टर की compare में फैक्टर करने में थोड़ा सा time लगे तो 108 है तू से या जाएगा 104 फिर या जाएगा फोर से ठीक है तो फोर टूजा एट और फोर सिग्सार 24 नहीं जाएगा फिर टू से थर्टीन तो थर्टीन अब समझना यह आएगा एन स्क्वार माइनस का 16N और प्लस का 3N स्वरी माइनस का 16N प्लस का 13N इसे फोर टू से यहां से एन कॉमन करो एन माइनस 16 प्लस 13 कॉमन करो एन माइनस 16N इस उकल टू कितना जागा 16 आएगा नंबर ऑफ कितना आएंगे 16 आएगे यह जो वे कर रहो इससे क्लियर होगा तो आपस इजी होगा कि आप ऑप्शन से कर लो सिदिए फोर्मॉल अगा ए 50 नंबर कॉश्चन क्या है मैंने दो कॉश्चन लिखे लाइन से दोलों में कंफ्यूजन क्रेट करेंगे फिर बताएंगे क्या से सॉल करेंगे लुख माबाब पास सबसे पहले कहा रहा है एक्क्वेशन सब्द के अच्छड़ों को कितने प्रकार से लिखा जा सकता है पॉइंट दा कॉंबिनिशन ओफ एक्क्वेशन ठीक है तो समझना सीधे सीधे अंसर होता है एक दो तीन चार पांच है साथ आट कितने नंबर लेटर है आपे एट है अंसर आजागा एट फैक्टोरी है लेकिन एक चीज़ा रखना कोई चीज़ यहां पर रिपीट नहीं ह होनी चाहिए कहारे एक है है झाल नहीं है एड कब नेक्स्ट कोश्टं क्या बोला आ है कि इंडीपेंडेन्स जो हमाँ पास लिख लिखते हैं और कितने तरीकों से लिखा जा सकता है अब इसमें था कितने तरीकों से सजाया जा सकता अब इसमें आ गया और कितने तरीकों से तो option हमारे पास दूनों मिलेंगे कौन से समझते हैं independence को और सबसे इंडिपेंडेंडेंस को कितने तरीकों से लिखा सकता है कितने टर्म से एक दो तीन चार पांच है तो यह लिखा अगर हमारे पास सीधे कोशन आता इंडिपेंडेंस टर्म को कितने प्रकार से लिखा जा सकता है तो यार हम लोग सीधे अंसर यह लिखते लेकिन अगर हम आपस कोशन आ गया independence को और कितने तरीकों से लिखा सकता है जब और लग गया ना तो यार अखना हम यह सा माइनस बन करोगे option यह भी होगा और वह भी होगा और हम लोग उसको टिक करती से लिखा जाएंगे चाह से कि सभी सौर यानि सभी बाववल जो है एक साथ होग ठीखो अब यह जो question है यह वी दो टाइब्स को होते हैं और डोनों में confusion होता है कि सभी साथ है और सभी सर एक साथा नहीं है तो हम लोग करते हैं पहले इस वाले question देखते हैं सभी सवे एक साथ हैं total आपस एट से तीन बोवील अगर हटा दी जाए तो 5 बचेंगे लेकिन बोवल वाला पेर भी तो लोगो वाला पेर लोगे तो 5 वर वन कितना हुआ 6 अब एक सेफरेटली बावल का पेर बना हुआ कितने बावल का तो अंसर आएगा तो एक फिर से समझे थोड़ा सा नहीं समझ में आया होगा कि हमाएं पास डॉटर में हैं कितने टर्म टूटर एट हैं लेकिन एट में बावल कितने फाइफ हटा दो फाइफ को अटा ओपहले झांग था हम टुटर गुटति से सिफाइफ आइगा तो एक पेर हम अपने आख समझ है इतना है अब ले तो गोल्टिन वाले में क्या करेंगा समझना यार कि हमसे करा कोई भी वावल रिपीट ना हो कोई वावल क्या हो रिपीट ना हो ठीक है अभी तक वावल साथ में तो समझना इसके लिए सबसे पहले हम लो क्या करेंगे पहले निकाल लो कुल क्रमचे कितने बनेते हैं इसके कुल क्रमचे बनेंगे एक दो तीन चार पांच है six factorial six factorial six factorial मतलब हमाँ पास कितना है six five four three two मतलब 35 30 120 और 720 720 अब हम लोग बॉबल वाले साथ में निकालो जब बॉबल वाले निकालोगे तो बॉबल वाले कितने में पास six तो फाइब फैक्टोरियल इंट्व फैक्टोरियल कितना आ जाएगा फाइफ फैक्टोरियल होता हमाँ पास पांच को बीस तीए शाट दूनी 120 और गुड़े 2 240 इसको इससे हम लोग क्या करतेंगे सप्टेट कर देंगे जीरो टू मैंसे एट पूर गया एट बचा ठीक है और यहां पर यहां पर शिक्स में से टूगया फोर इटी तो अंसर कितना आएगा 480 नहीं क्लियर हुआ एक बार समझना यार सबसे हम लोग क्या करते हैं हम लोग यह करेंगे कि गोल्डेन से हम देखेंगे टोटल माँ पास तर्म कितने में उसके बावल वाले तर्म कितने में बावल कर लोगे अलग करने गवाजा माँ पास अंसर आएगा वाजाग बिदा लिकर बनाई जानी है ठीक है तो इसमें लोग लगाएंगे पर्मूटेशन कैसे लगएगा यार कितनी संख्या है एक दो तीन चार पांच पांच जीट से बन रहे है तो उपर तो हो गया फाइफ पी अब समझना सो और एक हजार के बीच कितने डिजिट के नंबर साएंगे सो और एक हजार भाई 101 से लिकर ट्रपल नाइन तक यारी तो फाइफ पी थ्री तो या जाएगा फाइफ फोर थ्री तो कितना आ गया शिक्स्टी अब जिरा इस को समझना इसमें सो और तस अजार यानि कि अब यहां से 101 से लिकर पहले आएंगे ट्रपल नाइन तक फिर आप साथ लड़कों को किसी bench पर कितने प्रकार से बैठाला जा सकता है यह दो लड़के आपस में साथ बैठें यार अभी हमने तुम लोगों को बताया है कि हमाएपास अगर किसी भी bench पर बैठाला तो n-1 फैक्टरिल होता है अब हमाएपास साथ है तो सावत-1 कितना होगा 6 फैक्टरिल लेकिन दो लेकी दो साथ में बैठ रहा है तो इसका उनसे सीधे सीधे डियर ट्री आएगा टूइंटू 6 फैक्टरिल कुछ करने ही जरूँद नहीं है हमें पता है अगर सिंगल सिंगल बैठे तो n-1 फैक्टरिल कितना होता 6 फैक्टरिल लेकिन 2-7 बैठ रहे है तो 2-6 फैक्ट्रिल अगर हमाई पास सबसे खराब और सबसे अच्छा साथ ना आए ठीक है तो हमें ये पता है कि अगर हम 10 exam paper हैं उनको set करेंगे तो कितने type से set कर सकते हैं 10 factorial से कर सकते हैं किने type से कर सकते हैं 10 factorial से कर सकते हैं अब समझना अब हम इसमें से अगर निकाल देए सबसे अच्छा सबसे खराब एक साथ है उसको तो अभी इसके पहले वाला question कहा था कि अगर हमाई पास रुष दो लोग एक साथ हो तो इसके chances कृतने बनेंगे 2 into 9 factorial बनेगा 2 into 9 factorial तो सीधे सीधे माँ पास अंसर आ गया 10 factorial minus 2 into 9 factorial यार हमने कुछ नहीं किया है इसमें सिंपल सा है 10 पर इच्छे पत्र एक साथ रखे जाएंगे 10 factorial हो गया लेकिन अगर हमाँ पास सबसे खराब सबसे अच्छा है साथ होता तो 2 into 9 factorial होटे तो सीधे सीधे उसको हटा दो तो अंसर आ जागा हमाँ पास 10 factorial minus 2 into 9 factorial clear रहे ना चलें next question और next question देखते है अब हमाँ पास अगला question है किसी पार्टी में बहुत अच्छा question है बहुत पूछा भी जाता है ठीक है किसी पार्टी में 30 व्यक्ति है और वो तीन सारे एक दूसरे से handshake कर रहा है यानि कि हात मिला रहा है तो इस प्रकाट total number of handshake बताने कितने हुए तो यार हमाँ पास ही बता हो अकेला कोई बंदा तो handshake करेंगा नहीं उसके लिए उसको क्या चाहिए दूसरा बंदा चाहिए यानि दो लोगों का प्लेयर बना एंड में आर्टिंग्स के लिए formula क्या होता है NCR होता है सीधर सीधर सिंपल संसर आ गया total व्यक्ति कितने है 30 और C कितने हमाँ पास हात मिलेंगे 2 30 C क्योंकि सिंगल हैंड कभी सेख होगा नहीं 2 तो तुमको लेने ही पड़ेंगे 30 C एक रास्ते से जाकर दूसरे रास्ते से बापस आ सकता है कितने टाइपस पर हाँ पास दिली से बिहार तक कितने वेज है 4 वेज है एक जो परसन है कितने तरीके से जाता है और आ सकता है ठीक है तो यार देखो अगर हमाँ पास 4 वे है तो भाई 4 से जला तो जाएगा कोई 1 तो छोड़ के आएगा ठीक है हमेसा या रखना जब भी ऐसे कोशन आए तो जितने दे रखे हो उससे एक कम मल्टिप्लाइ करा के वापस अंसर होता है तो अंसर कितना आएगा 4 इंटू 3 इस इकल टू 12 ठीक है अब नेक्ट कोशन आपस क्या है 9 में से 4 लोगों का हमें क्या मना नहीं चैन करना है कितनी बार एक खास व्यक्ति हमेसा चुना जाएगा ठीक है 9 में से 4 व्यक्ति हमें लेना है ठीक है अब एक व्यक्ति तो पर्सनली मेरे पास है ना तो इधर कितने बचे 8 बचे और इधर कितने बचे 3 बचे ना इसका अंसर आएगा 8C3 कोई 9C3 ना घरदना यार 8C3 होगा क्यों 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 हमाँ पास 9 थे लेकिन एक तो बंदा हमाँ पास अल्रीडी हमने रखा है ना अपने पास तो 8C3 होगे ठीक है लास्ट कोईस्टिन है आज के लेक्चेर का वो देखते है हमाँ पास क्या है और लास्ट कोईस्टिन है XC2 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 is equal to 36 then find the value of X ये कोश्चन हम करा भी चुके है प्रेक्टिस सेट में अगर XC2 is equal to 36 है तो हमें पता है X को तो 2 times X into X minus 1 upon 2 is equal to 36 ये धर जाएगा तो X X minus 1 is equal to 72 और 72 को कॉंस्क्यूटिव फेक्टर होते है 9 into 8 9 into 8 होते है तो हमें पास आज आएगा X is equal to 9 तिक सीदे से देना से क्या आजएगा X is equal to 9 ये तो हो गए आज की permutation combination के question तो ये अतने question I think sufficient है आप लोगों के पास question हमने courses भी किये confusion थोड़ से create ना कर रहे है अब बाकि जो हम लोग बचे हुए questions है अब जो आप लोग बोलोगे एक से दो गंटे में जो इतने comments आ जाएंगे कि हम उसके बाकि स्टार्ट कर देंगे next lecture का ठीक तो इसलिए चल्दी चल्दी comment करना कि कौन से lecture आपको चाहिए और share जरूर कर देना जो भी बंदे हो उनके पास तक एसी कोई नीट नहीं है सेर करने के लेकिन कर देना है थोड़ा से भला आपका भी हो जाएगा थोड़ा से मेरा भी हो जाएगा ठीक है that's it और बस ऐसे ही मन लगा के पड़ते रहो और कुछ नहीं चाहिए मुझे